नमस्कार। असफलता एक चुनौती है, इसे स्वीकार करो। क्या कमी रह गई, देखो और सुधार करो। जब तक ना हो सफल, नींद चैन को त्यागो तुम। संघर्ष का मैदान छोड़ तुम, संघर्ष का मैदान छोड़ मत भागो तुम। कुछ किए बिना ही जय जयकार नहीं होती और कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती, कोशिश करने वालों की कभी हार नहीं होती है। ये मेरी पसंदीदा पंक्तियाँ हैं और अक्सर ये उन विद्यार्थियों के लिए प्रेरक साबित होती है जो हताश हो चुके हैं, जो निराश हो चुके हैं, जो किसी एक परीक्षा में असफल होने के बाद में ये मान लेते हैं कि हमारा कभी सिलेक्शन नहीं हो सकता है। जबकि मैं अक्सर इस बात को कहता हूँ कि जो किसी भर्ती परीक्षा में असफल होते हैं वही अगली परीक्षा के टॉपर होते हैं। तो उसी बात को ध्यान में रखते हुए, जैसा कि थंबनेल में आप लोगों को नजर आ रहा है, स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान की हम आज जो चर्चा करना चाह रहे हैं। और स्कूल व्याख्याता राजनीति विज्ञान में जो पाश्चात्य विचारक है, जो थिंकर है, उनकी हम लोग बात कर रहे हैं। और उसमें जो पहला ही थिंकर है, आज हमारा जो पूरा इस वीडियो का जो मुख्य ध्येय है वो प्लेटो के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। प्लेटो टू मार्क्स आप सबके पाठ्यक्रम में है। प्लेटो टू मार्क्स का पहला जो टॉपिक है पाश्चात्य विचारकों का, उसमें प्लेटो और प्लेटो के जिस भाग की हम लोग आज चर्चा करने वाले हैं, ये इसका पहला पार्ट होगा। प्रिय मित्रों, विद्यार्थियों, जैसा कि आप जानते हैं कि स्कूल व्याख्याता में पाश्चात्य चिंतक को समझने का मतलब है आपका बहुत अधिक कार्य हो गया, लेकिन हम एक नए सिरे से इस टॉपिक को प्रारंभ करना चाह रहे हैं, एक नए तरीके के इस टॉपिक को आपके सामने रखना चाह रहे हैं, ताकि आप लोग बेहतर तरीके से इसको समझे और हमारे इस प्लेटो के टॉपिक को पढ़ने के बाद आप समझ पाएँगे कि किस प्रकार के प्रतियोगिता परीक्षाओं में प्रश्न आते हैं और उनका हल हम लोगों को किस प्रकार से करना है। इसीलिए इस वीडियो की शुरुआत हम लोगों ने एक अलग तरीके से की है और हम प्लेटो की अध्ययन पद्धतियों की भी चर्चा करेंगे, उसके जीवन परिचय के बारे में भी चर्चा करेंगे, उसकी पुस्तकों के बारे में भी चर्चा करेंगे, लेकिन वो बाद में करेंगे। पहले क्या पढ़ने वाले हैं उसके बारे में जरा देखिए। आइए हमारे डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आप सबका हार्दिक स्वागत और अभिनंदन है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की कक्षा को। जैसा कि पहले इस कथन के माध्यम से इस कक्षा को मैं प्रारंभ कर रहा हूँ और आप देख पा रहे हैं, आप पढ़ पा रहे हैं कि प्लेटो जिसकी हम लोग चर्चा करने वाले हैं 428 से 347 ईसा पूर्व इसका जो जीवन काल माना जाता है, उस जीवन काल के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे, लेकिन वो बाद में करेंगे। लेकिन फिलहाल इस टॉपिक की शुरुआत मुझे लगा कि इन शैली के इस कथन से, इस कोटेशन से करनी चाहिए। और इस कोटेशन में ही बहुत कुछ आप लोग समझ पाएँगे कि प्लेटो की फिलॉसफी क्या थी, प्लेटो क्या चाहता था, उसका दर्शन क्या है, उसके राजनीतिक सिद्धांत क्या है और उसका ध्येय क्या था, उसका उद्देश्य क्या था। तो जरा इसे आप लोग पढ़ें।
कि प्लेटो प्रथम और संभवतः अंतिम व्यक्ति था, यानी कि प्लेटो इस धरती पर पहला और अंतिम व्यक्ति था जिसने इस बात पर जोर दिया, जिसने इस बात का प्रतिपादन किया कि किसी भी राज्य पर सर्वाधिक धनवान, सर्वाधिक महत्वाकांक्षी और सर्वाधिक चालाक व्यक्तियों के द्वारा नहीं, बल्कि सर्वाधिक बुद्धिमान व्यक्तियों के द्वारा शासन किया जाना चाहिए। अर्थात किसी भी राज्य का शासक सबसे अधिक धनवान होना जरूरी नहीं है, सबसे अधिक महत्वाकांक्षी होना जरूरी नहीं है और सबसे अधिक चालाक होना जरूरी नहीं है। प्लेटो का मानना था कि किसी भी राज्य का शासक बुद्धिशाली व्यक्ति होना चाहिए, यानी कि बुद्धिशाली व्यक्तियों के द्वारा शासन किया जाना चाहिए। या बुद्धिशाली व्यक्तियों का मतलब है कि एक ऐसा शासक जिसमें विवेक हो, एक ऐसा शासक जिसमें ज्ञान हो, एक ऐसा शासक जिसको शिक्षा के माध्यम से उसको इस प्रकार से पारंगत किया गया है कि वो बेहतर तरीके से शासन कर सके। प्लेटो का मानना था कि शासन करना एक कला है और उस कला को प्राप्त किया जा सकता है, और उसके लिए प्लेटो ने शिक्षा का सिद्धांत भी दिया, हम लोग चर्चा करेंगे। प्लेटो एक ऐसे राज्य का निर्माण करना चाहता था क्योंकि प्लेटो के पूरे विचारों का जो मुख्य, जो उसका दर्शन है या जिस जो उसका आदर्श है, जो उसका मुख्य ध्येय है, वो है आदर्श राज्य। और उस आदर्श राज्य को चलाने के लिए प्लेटो को एक दार्शनिक राजा की आवश्यकता थी, एक ऐसे बुद्धिशाली व्यक्ति की आवश्यकता थी, एक ऐसे विवेकशील व्यक्ति की आवश्यकता थी, एक ऐसे विवेकशील ज्ञानी और बुद्धिशाली व्यक्ति की आवश्यकता थी जो सबसे बुद्धिशाली हो, जो सबसे प्रबुद्ध वर्ग हो, जो बेहतर तरीके से शासन व्यवस्था को संचालित कर सकता है। ये शैली का कथन है और इसे आप समझ पाए होंगे कि प्लेटो एक बुद्धिमान व्यक्तियों के द्वारा शासन व्यवस्था को संचालित करवाना चाह रहा था। लेकिन क्या कारण था कि प्लेटो ने अपने राज्य में एक बुद्धिशाली व्यक्ति को शासन की सत्ता सौंपना चाह रहा था? उसका कारण क्या था? हम जब अपने जीवन काल में आते हैं तो जीवन काल में आने के बाद में हमारे जो आसपास का जो वातावरण होता है, हमारी जो परिस्थितियां होती है, वो हमारे विचारों को प्रेरित, हमारे विचारों को प्रभावित करती है। मैं अक्सर इस बात का उदाहरण देता हूं कि हमारे देश के जो संविधान का निर्माण किया गया उसमें केंद्र सरकार को इतनी अधिक शक्तियां देने का कारण क्या था, शक्तियों के केंद्रीकरण का क्या कारण था। भले ही हमारे देश में संघात्मक शासन व्यवस्थाओं का, संघात्मक शासन व्यवस्था को हमने अपनाया है, उसके बावजूद भी शक्तियों का झुकाव केंद्र की तरफ है। कारण क्या था? कारण यह था कि जिस समय हमारी संविधान सभा संविधान का निर्माण कर रही थी उस समय देश का विभाजन हुआ था, उस समय देश में सांप्रदायिक दंगे हो रहे थे, उस समय देश का बंटवारा हुआ था, देशी रियासतों के एकीकरण की नौबत थी, राज्यों के निर्माण की मांगे हो रही थी। ऐसी स्थिति में भारत सरकार को लगा, हमारे संविधान निर्माताओं को लगा कि भारत में एक सशक्त, एक केंद्रीकृत और एक मजबूत सरकार बनना बहुत अधिक जरूरी है ताकि देश में एकता और अखंडता को स्थापित किया जाए। मैं इस बात को यहां से जोड़ने की कोशिश कर रहा हूं कि प्लेटो ने अपने जीवन काल में कुछ ऐसी घटनाओं को देखा बचपन में और युवा अवस्थाओं में उसने ऐसे माहौल को देखा, ऐसे वातावरण को देखा। चूंकि आप जानते हैं कि प्लेटो का जन्म एथेंस में हुआ था, तो एथेंस की परिस्थितियां और वहां के वातावरण के बारे में हम लोगों को जानना जरूरी है, क्योंकि जब तक हम उन, उन वातावरण को नहीं जानेंगे तब तक ही जान नहीं पाएंगे कि प्लेटो आखिर अपने राज्य में एक बुद्धिमान व्यक्ति के द्वारा एक दार्शनिक राजा का निर्माण वो क्यों करना चाहता था और एक आदर्श राज्य का निर्माण क्यों करना चाहता था और प्लेटो की दृष्टि में आदर्श राज्य की परिभाषा क्या है। चलिए आगे बढ़ते हैं। हम प्लेटो को पढ़ने से पहले, प्लेटो की शुरुआत करने से पहले हमें यह जानना होगा कि प्लेटो से पहले क्या व्यवस्थाएं थी। प्लेटो से पहले की हम बात करें तो उसमें सबसे पहली जो बात आती है वो है सोफिस्ट विचारक। सोफिस्ट विचारक। नंबर दो यदि हम बात करें तो सुकरात, जो कि प्लेटो का गुरु, और ऐसा कहा जाता है कि दुनिया में सुकरात के जितना बुद्धिशाली व्यक्ति आज तक पैदा नहीं हुआ है, और सुकरात का ही जो शिष्य है वो कौन है? प्लेटो। प्लेटो तक आने से पहले हमें इन दो चीजों के बारे में जानकारी प्राप्त करना जरूरी है। सोफिस्ट विचारक क्या थे, क्योंकि यह जानना जरूरी है कि प्लेटो से पहले क्या व्यवस्थाएं थी और प्लेटो क्यों उन चीजों से इतना क्षुब्ध था, क्यों उतना आहत था कि वो एक आदर्श राज्य का निर्माण करना चाहता था और उसकी बागडोर सबसे विवेकशील और बुद्धिशाली व्यक्ति के हाथ में वो उसे सौंपना चाह रहा था। तो सबसे पहले जो हम बात करना चाह रहे हैं वो है सोफिस्ट विचारक। सोफिस्ट विचारक एथेंस में ऐसे लोगों का समूह था, ऐसे विद्वान लोगों का समूह था जो शिक्षक के रूप में कार्य करते थे, जो एक घुमंतुक शिक्षक के रूप में दायित्व निर्वहन करते हुए पूरे एथेंस में जगह-जगह पर जाकर वो धन लेकर, यानी कि हम कह सकते हैं कि धनार्जन करके वो शिक्षा देते थे। अर्थात वो लोगों को शिक्षित करते थे, लोगों को तर्क की शिक्षा देते थे, लोगों को ज्ञानी बनाते थे, लेकिन उसके बदले में वो क्या लेते थे? धन लेते थे। क्योंकि एथेंस में लोकतंत्रात्मक शासन व्यवस्था थी और आप जानते हैं कि लोकतंत्र में विचार की अभिव्यक्ति की जो है आजादी होती है, और लोकतंत्र में सत्ता तक पहुंचने के लिए लोगों को ज्ञान की आवश्यकता रहती थी, लोगों को बुद्धि की आवश्यकता रहती थी कि वो अपनी तर्क ज्ञान प्राप्त करके, शिक्षा प्राप्त करके, अपने तर्कों को मजबूत करके, अपनी झूठ बात को भी सच साबित करके वो सत्ता तक पहुंचे, वो शासन की सत्ता तक पहुंचे, और उसके लिए उनको ज्ञान की आवश्यकता थी, शिक्षा की आवश्यकता, आवश्यकता थी। और उनकी इस आवश्यकता की पूर्ति करने वाले जो विचारक थे उनको कौन से विचारक कहा जाता था? सोफिस्ट विचारक कहा जाता था। तो सोफिस्ट विचारक घुमंतुक शिक्षक थे, पहली बात। दूसरी बात, ये धन लेकर क्या देते थे? शिक्षा देते थे। और ये सोफिस्ट जो विचारक थे उनका मानना था कि जो, आ, यानी कि जो सत्य है, सत्य जो है, इनका मानना था कि सत्य सापेक्ष है।
सत्य सापेक्ष है। सत्य सापेक्ष है, इसका मतलब है कि सत्य परिवर्तनशील है, सत्य बदलता रहता है। इनका मानना था कि सत्य निरपेक्ष नहीं है, सत्य निरपेक्ष नहीं है, यानी कि सत्य सापेक्ष है, अर्थात सत्य बदलता रहता है। आप अपनी परिस्थितियों के अनुसार, अपने स्वार्थ के अनुसार सत्य की परिभाषा को आप बदल सकते हैं। सोफिस्टों का मानना था कि ज्ञान, सत्य, संपूर्ण जो व्यवस्था है ये परिवर्तनशील है, ये बदलते रहते हैं। आप अपनी आवश्यकता के अनुसार सत्य की परिभाषा को बदल सकते हैं। इस प्रकार के इनके क्या थे, विचार थे। तो उस समय के जो धनाढ्य लोग जो थे, जो सक्षम जो लोग थे, जो शासन व्यवस्था में भागीदार होना चाहते थे, वो लोग सोफिस्टों से ज्ञान प्राप्त करते थे, वो उनसे शिक्षा प्राप्त करते थे, ताकि जो अपने तर्क और वाक चातुर्य के माध्यम से ये शासन व्यवस्था में भागीदार हो सकते थे और शासन व्यवस्था को चला सकते थे। इसलिए वो सोफिस्टों से इस प्रकार की शिक्षा प्राप्त करना चाहते थे। और इन सोफिस्टों का मानना था कि आप वाक चातुर्य से, अपनी बुद्धि से, अपने तर्कों के माध्यम से गलत बात को भी क्या साबित कर सकते हो, सही साबित कर सकते हो। सुकरात ने, प्लेटो ने इस बात का जबरदस्त विरोध किया, क्योंकि सुकरात का मानना था कि ज्ञान ही सद्गुण है और उनका मानना था कि सत्य है वो निरपेक्ष है, सत्य कभी बदलता नहीं है, सत्य हमेशा सत्य ही रहता है। इसलिए उन्होंने सोफिस्टों का विरोध किया। इसके अलावा सोफिस्टों के द्वारा जो न्याय की जो आत्मपरख, अपनी आवश्यकता के अनुसार जो न्याय की उन्होंने परिभाषाएं दी थी, उन्होंने जो बाह्य और नकारात्मक धारणा का जो प्रचार किया था, उसका इन्होंने विरोध किया था। तो पहली चीज, प्लेटो से पहले जो सोफिस्ट विचारक थे, उन सोफिस्ट विचारधारा का प्लेटो ने, सुकरात ने, हम कह सकते हैं, इनके विरोध किया, इनकी आलोचना की। क्योंकि ये जो सोफिस्ट विचारक थे, इनका यह भी मानना था कि राज्य जो है लोगों के द्वारा निर्मित है, अर्थात राज्य कर्तरी में है, राज्य कर्तरी में है। जबकि प्लेटो का मानना था, क्योंकि चूंकि प्लेटो के जो विचार है वो सारे के सारे सुकरात के विचार है, संवाद शैली में उसने सारे अपने ग्रंथ लिखे हैं, सुकरात का कोई ग्रंथ नहीं है। और सुकरात का वो शिष्य होने के नाते जितने वर्ष सुकरात के साथ में बिताए, उन्हीं बातों को उन्होंने अपने ग्रंथों में आकार रूप दिया है, शाखा रूप दिया है। तो सोफिस्टों का मानना था कि राज्य कर्तृम है, लेकिन प्लेटो का मानना था कि राज्य प्राकृतिक है, राज्य नैतिक है। अतः नैतिक राज्य होने के नाते राज्य में किसी दंड और विधि की आवश्यकता नहीं है, ऐसा प्रारंभ में प्लेटो का मानना था। तो सबसे पहले हमने बात की सोफिस्ट विचारकों की। दूसरी जो घटना जो प्लेटो ने अपने जीवन काल में देखी वो था दूसरा जो, जो युद्ध था एक पेलोपोनेशियन वार। ये जो पेलोपोनेशियन जो वार था ये एथेंस और स्पार्टा के बीच में हुई। यूनान के नगर राज्य थे एथेंस और स्पार्टा, और स्पार्टा ताकतवर एक नगर राज्य था, सैन्य शक्ति उनकी जबरदस्त थी।
सुकरात ने खुद ने उस युद्ध में भाग लिया था, प्लेटो ने इस युद्ध को देखा था, लंबे समय तक युद्ध चला था, लगभग 28 वर्षों तक। और इस युद्ध में प्लेटो ने देखा कि एथेंस स्पार्टा के सामने घुटने टेके थे, यानी कि एथेंस को स्पार्टा के सामने घुटने टेकते हुए, पराजित होते हुए किसने देखा था? प्लेटो ने देखा था। अतः प्लेटो चाहता था कि एक ऐसा राज्य स्थापित हो, एथेंस में एक ऐसी राजनीतिक व्यवस्था की स्थापना हो जो शांति हो, जहाँ नैतिकता हो, जहाँ विकास हो और जो सैन्य दृष्टि से क्या हो, मजबूत हो। इसलिए उसने आदर्श राज्य का कॉन्सेप्ट दिया था। तीसरी जो घटना थी वो ये थी कि पेलोपोनेशियन वार के बाद में एथेंस में कुछ समय बाद में 30 अताताइयों का शासन स्थापित हुआ, यानी कि 30 लोगों के एक अत्याचारी शासकों का जो शासन स्थापित हुआ, उस शासन में वो बड़े अत्याचारी लोग थे। प्लेटो के रिश्तेदार भी थे, क्योंकि प्लेटो कुलीन वर्ग से आता था, प्लेटो शासक वर्ग से आता था। प्लेटो ने उस शासन व्यवस्था में जाने से इनकार कर दिया। ये जो 30 अत्याचारी का जो शासन था, इन लोगों ने सुकरात को जेल में बंद कर दिया, यह आरोप लगाते हुए कि सुकरात युवाओं को पथभ्रष्ट कर रहा है, क्योंकि सुकरात जगह-जगह पर एक घुमंतुक, एक विद्वान होने के नाते वो जगह-जगह पर अपने विचारों से, तर्क के माध्यम से वार्तालाप करता था और ज्ञान की खोज करता था, सत्य की खोज करता था। वो अपने तर्कों से बड़े-बड़े लोगों को जो है पराजित कर देता था। इन अत्याचारियों को लगा कि इस प्रकार से सुकरात हमें नुकसान पहुंचाएगा, क्योंकि विद्वान लोगों को पराजित कर देता था। इस कारण से सुकरात को जेल में बंद कर दिया गया। और इस तीन अत्याचारी शासकों के बाद में जब वहां लोकतंत्र की स्थापना हुई, तो उन लोकतंत्र समर्थकों ने सुकरात को जहर का प्याला देकर उसको प्राण दंड दे दिया, क्योंकि उनका यह आरोप था कि न केवल युवाओं को पथभ्रष्ट कर रहा बल्कि बहुदेववाद का विरोध कर रहा है, देवी देवताओं का भी विरोध कर रहा है। कुल मिलाकर लोकतंत्र समर्थक थे, चाहे ये तीस अत्याचारियों का शासन था, ये सब सुकरात को अपने लिए बहुत बड़े खतरे के रूप में देखते थे। अतः इन्होंने विष का प्याला देकर सुकरात का जो है हत्या कर दी। इस घटना को भी प्लेटो ने देखा। इसके कारण प्लेटो का लोकतंत्र से मन उठ गया, इसके कारण प्लेटो का एथेंस की शासन व्यवस्था से मन उठ गया। इसलिए प्लेटो ने जो अपने सिद्धांत दिया आदर्श राज्य का, और उस आदर्श राज्य की बागडोर वो देना चाहता था किसे? दार्शनिक राजा को। तो मुझे लगता है कि इन चार घटनाओं के माध्यम से आप लोग समझे होंगे कि सोफिस्ट विचारक की विरोधी था प्लेटो। इसके अलावा पेलोपोनेशियन वार से उसने बहुत कुछ सीखा, तीस अत्याचारियों के शासन को उसने देखा और सुकरात को मृत्युदंड देते हुए उसने देखा। इन सारी घटनाओं का प्रभाव प्लेटो के जीवन पर पड़ा और ऐसा कहा जाता है कि सुकरात को मृत्युदंड देने के बाद में प्लेटो एथेंस को छोड़कर विश्व के अनेक देशों में भ्रमण करता है, जिसमें इटली है, फारस है, भारत का भी जो है उल्लेख आता है। ये सब जीवन परिचय में हम लोग चर्चा करेंगे। और उसके बाद में जो है प्लेटो वापिस आता है और अकादमी की स्थापना करता है एथेंस में। लेकिन प्लेटो को पढ़ने से पहले मुझे लगता है कि स्कूल व्याख्याता की जो विद्यार्थी तैयारी करता है उसके मन में एक प्रश्न कहीं कहीं रहता है, क्योंकि जब मैं खुद एक विद्यार्थी के रूप में सोचता हूं, एक अभ्यर्थी के रूप में जब सोचता हूं, एक एग्जाम देने वाले स्टूडेंट के बारे में विचार करता हूं तो मेरे मन में पहला प्रश्न ये उठता है कि प्रश्न कैसे आते हैं। हमने पिछले तीन स्कूल व्याख्याता भर्ती में जो प्लेटो से संबंधित प्रश्न आए हैं उन प्रश्नों को आपके सामने सबसे पहले लेकर आए हैं और उसके बाद में हम प्लेटो के बारे में हम लोग चर्चा करेंगे। 2015, 2018 और 2020 जिनके एग्जाम जो 2016, 2020 और 2022 में हुए, वो पेपर यदि आपने दिए हैं या उन पेपर को आपने देखा तो प्लेटो से संबंधित जो प्रश्न है वो प्रश्न हम लेकर आए ताकि इस टॉपिक को पढ़ते समय आप लोगों को जानकारी होनी चाहिए कि प्रश्नों की प्रकृति कैसी होती है और प्रश्न कहां से बनते हैं और हम जो चीजें आप लोगों को दे रहे हैं, आपके लोगों के सामने जो प्रस्तुत कर रहे हैं, क्या ये प्रश्न आपके वहां से क्लियर हो रहे हैं अथवा नहीं हो रहे हैं। सबसे पहले देखिए, प्लेटो की रिपब्लिकन को शिक्षा पर लिखा गया सर्वोत्कृष्ट ग्रंथ किसने कहा था? यह प्रश्न मैंने पहले ही बता दिया, 2015, 2018 और 2020। प्लेटो की रिपब्लिक को, रिपब्लिक जो प्लेटो की सबसे प्रसिद्ध पुस्तक है, इसको शिक्षा पर लिखा गया सर्वोत्कृष्ट ग्रंथ किसने कहा था? तो इसका आंसर आप सब लोगों को पता है, रूसो है। क्योंकि प्लेटो का जानना, प्लेटो की रिपब्लिकन का मुख्य उद्देश्य था आदर्श राज्य की स्थापना, और आदर्श राज्य की स्थापना करने के लिए, क्योंकि प्लेटो का मानना था कि शासन एक कला है, उसको प्राप्त किया जा सकता है शिक्षा के माध्यम से, तो प्लेटो का जो शिक्षा का सिद्धांत है वो बहुत जबरदस्त है, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। दूसरा प्रश्न, कौन सा सिद्धांत प्लेटो से संबंधित नहीं है? तो इसमें अदृश्य हाथ का जो सिद्धांत है वो स्मिथ का है, आप सब लोग जानते हैं। तो ये जो सिद्धांत है वो सिद्धांत एडम स्मिथ का है, अदृश्य हाथ, जो कि बाजारू अर्थव्यवस्था, खुली अर्थव्यवस्था, पूंजीवादी अर्थव्यवस्था के जो समर्थक है उनसे संबंधित है। तो जो शब्दावली है उसका भी आपको विशेष रूप से ध्यान रखना है। आ, ये जो नोएटिक जो मैन है, कानून का स्वर्ण सूत्र है, राजा एक आदर्श रूप में, ये कहीं ना कहीं प्लेटो से जुड़ी हुई शब्दावलियां हैं, इसके बारे में भी हम लोग बात करेंगे। एक प्रश्न पूछा गया था, उदात्त झूठ निम्न में से किससे संबंधित है? तो उदात्त झूठ प्लेटो से संबंधित है। हम इसके बारे में भी बात करेंगे कि धरती के जो उदात्त, एक जो उदात्त झूठ जो बोलना होता है, ये उदात्त झूठ क्या है, यानी कि झूठ जो हित में है लेकिन झूठ है, वो क्या है? वो इस प्रकार से, क्योंकि प्लेटो ने व्यक्तियों को तीन भागों में विभाजित किया था, तीन वर्गों में विभाजित किया था, उत्पादक वर्ग, जो है सैनिक वर्ग और दार्शनिक वर्ग। वो उसमें क्यों विभाजित किया और लोगों को किस प्रकार से संतुष्ट करने के लिए झूठ बोलना होगा राजा को, उस झूठ के बारे में हम डिटेल में चर्चा करेंगे इसी सिद्धांत में। किस पुस्तक का गांधी जी ने, प्लेटो की किस पुस्तक का गुजराती में अनुवाद किया था? तो प्लेटो की जो अपोलोजी जो पुस्तक थी उसका जो है गांधी जी ने सत्यवान, सत्यवान के नाम से क्या किया, इसका गुजराती में अनुवाद किया। तो इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। रिपब्लिकन का लेखक, ये तो बहुत इजी प्रश्न है, आप जानते हैं प्लेटो। और पत्नियों व संपत्ति के साम्यवाद के सिद्धांत का प्रतिपादक भी कौन था? प्लेटो था। प्लेटो ने आदर्श राज्य की स्थापना करने के लिए जो है साम्यवाद का सिद्धांत दिया, शिक्षा का सिद्धांत दिया और दार्शनिक राजा को इसकी बागडोर दी और न्याय का सिद्धांत दिया। प्लेटो को लगा कि एक आदर्श राज्य की स्थापना के लिए किन किन चीजों की आवश्यकता रहेगी। जो जो उसके सामने बाधाएँ आ रही थी उन बाधाओं को उसने जड़ से ही समाप्त कर दिया कि न रहेगा बांस न बजेगी बांसुरी। हम बात करेंगे प्लेटो के साम्यवाद का सिद्धांत क्या था, पत्नियों और संपत्ति का। निम्नांकित में से क्या प्लेटो के चिंतन से संबंधित है? तो इसका उत्तर था, बार्कर ने कहा था प्रबुद्ध निरंकुशता। यानी कि प्लेटो का जो शासक था, जो बुद्धिशाली था, विवेक था उसमें, लेकिन वो निरंकुश है क्योंकि प्लेटो ने सारी शक्तियाँ उसको देगी, दे दी थी। जनमत का उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई जो है अंकुश नहीं था या किसी प्रकार के कानूनों से वो बंधा हुआ शासक नहीं था। ये प्रश्न प्लेटो से संबंधित पिछले तीन स्कूल व्याख्याता भर्ती में आए हुए हैं। इन्हीं प्रश्नों को ध्यान में रखते हुए हमने आपके लिए टॉपिक तैयार करके लेकर आए। आइए हम बात करते हैं और सबसे पहले जो मैं जिस टॉपिक की बात करना चाहता हूँ वो है प्लेटो के प्रमुख सिद्धांतों में आदर्श राज्य का सिद्धांत। आप लोगों के मन में एक प्रश्न उठ रहा होगा, सर प्लेटो के जीवन परिचय के बारे में बात नहीं करोगे क्या? उनके पुस्तकों के बारे में चर्चा नहीं करोगे क्या? उनकी अध्ययन पद्धतियों के बारे में चर्चा नहीं करोगे क्या? बिल्कुल करेंगे, लेकिन हम सबसे लास्ट में इनके बारे में चर्चा करेंगे। इसका कारण यह है, मेरा ऐसा मानना है कि हमने स्नातक में जब से हम समझने लगे, पढ़ने लगे राजनीति विज्ञान को, हमने प्लेटो के आदर्श राज्य के सिद्धांत के बारे में बात की है, हमने शिक्षा को ठीक से पढ़ा है, हम लोगों ने न्याय के सिद्धांत को पढ़ा है, हम लोगों ने प्लेटो के साम्यवाद को पढ़ा है। तो मुझे लगता है इन सिद्धांतों का पहले अध्ययन होना चाहिए ताकि आपकी पीछे की बातें कनेक्ट हो सके और उसके बाद में हम उसके जीवन परिचय की भी बात करेंगे, उसके जो है अध्ययन पद्धतियों की भी चर्चा करेंगे, पुस्तकों की भी चर्चा करेंगे। तो सबसे पहले जिस आदर्श राज्य के सिद्धांत की हम लोग बात कर रहे हैं, मैंने काफी भूमिका अब तक इसके लिए आप लोगों के लिए बना चुका हूँ। पहला ही तथ्य तो आप लोगों को आ, यह याद रखना है कि यह आदर्श राज्य का जो सिद्धांत दिया वो किस पुस्तक में दिया, जो प्लेटो की जान है, प्लेटो की सबसे महत्वपूर्ण जो कृति है जो है रिपब्लिक, द रिपब्लिक. ये संवाद शैली में है, डायलॉग शैली में है और इसका प्रधान जो व्यक्तित्व है, जो प्रधान जो प्रमुख जो इसका जो हम कह सकते हैं कि चरित्र है वो है सुकरात है। प्लेटो जिस आदर्श राज्य की स्थापना करना चाहता था उस आदर्श राज्य का जो नाम है वो कॉली पॉलिश है। इस बात का भी आप लोगों को ध्यान रखना है। जिस आदर्श राज्य की वो स्थापना करना चाहता था उसका नाम उसने दिया था कॉलीपॉलिश। लेकिन द लॉज उसकी जो अंतिम पुस्तक है उसमें एक व्यवहारिक राज्य की स्थापना की गई जिसमें कानून के शासन की बात कही गई, क्योंकि प्लेटो ने अपने जीवन के अंतिम वर्षों तक इस बात को समझ लिया कि सही क्या है और गलत क्या है। तो उसको जो द लॉज में उसने जिस राज्य की कल्पना की, जिस राज्य की बात की, उसका नाम है मैग्नीशिया। तो इस बातों का भी ध्यान रखना, कई बार ये फैक्ट पूछ लिए जाते हैं।
प्लेटो के आदर्श राज्य के सिद्धांत को समझने के लिए सबसे पहले जरूरी है कि हम इस बात को समझें कि व्यक्ति और राज्य के बीच में संबंध कैसा है। प्लेटो का मानना था कि राज्य प्रथम है और व्यक्ति द्वितीय है, अर्थात व्यक्ति साधन है और राज्य साध्य है। राज्य साध्य है, क्योंकि प्लेटो ने व्यक्ति की अपेक्षा राज्य को ज्यादा महत्व दिया था। पहली बात तो आप लोगों को यह ध्यान में होनी चाहिए। दूसरी, जीवाणु व जीव का जो संबंध है वह व्यक्ति और राज्य के बीच में संबंध है। प्लेटो ने जैविक राज्य की बात कही, सावयव सिद्धांत का समर्थन किया। उनका मानना था कि राज्य विकास की देन है, राज्य कृत्रिम संस्था नहीं है, राज्य एक प्राकृतिक संस्था है जो विकास का परिणाम है। सावयव सिद्धांत, जैविक सिद्धांत आप लोग जानते हैं, जिसका मानना यह होता है कि जिस प्रकार से शरीर सारे अंगों से निर्मित है और शरीर से यदि किसी अंग को पृथक कर दिया जाता तो उसकी कोई उपयोगिता नहीं है, इसी प्रकार से व्यक्ति और राज्य का संबंध है। तो व्यक्तियों से ही राज्य का निर्माण हुआ है, व्यक्ति का वृहद रूपी राज्य है। ये प्लेटो का बहुत अच्छा कथन है, कई बार पूछा जाता है। तो जीवाणु और जीव में जो संबंध होता है वो व्यक्ति और राज्य में आपस में संबंध है। राज्य व्यक्ति की विशेषताओं का एक ऐसा रूप है, विराट रूप है। क्योंकि प्लेटो का मानना था कि प्रत्येक व्यक्ति में आत्मा के तीन प्रकार के गुण होते हैं, जिसमें ज्ञान है, जिसमें विवेक है, ज्ञान कहते हैं हम लोग, जैसे संयम है, विवेक है, साहस है, लेकिन इन तीनों में से कोई न कोई गुण एक व्यक्ति में अधिक होता है और जो जिसमें गुण की अधिकता है उसे वही कार्य करना चाहिए। इसी आधार पर प्लेटो ने जो है राज्य को तीन वर्गों में विभाजित किया था, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। मानवीय आत्मा में पाए जाने वाले तीन गुण राज्य में भी पाए जाते हैं। जिस प्रकार से व्यक्ति में तीन गुण पाए जाते हैं, उसी प्रकार से सामूहिकता में वो तीनों गुण किसमें पाए जाते हैं? राज्य में पाए जाते हैं। तो व्यक्ति का वृहद रूपी क्या है? राज्य है। राज्य वृक्षों या चट्टानों से पैदा नहीं होते, किंतु उन व्यक्तियों के चरित्र से निर्मित होते जो उसमें रहते हैं। प्लेटो ने कहा कि राज्य का निर्माण इन वृक्षों से नहीं, चट्टानों से नहीं होता है, बल्कि उन व्यक्तियों से होता है जो व्यक्ति उस राज्य में निर्माण करते हैं और उस व्यक्तियों के भी चरित्र से उसका निर्माण होता है। प्लेटो का तात्पर्य है कि व्यक्ति जो राज्य में रहता है उसमें उसकी आत्मा के तीन प्रकार के गुण हैं और उसमें से कोई न कोई गुण उसमें अधिक पाया जाता है। जिस गुण की अधिकता है वही कार्य उसको करना चाहिए, क्योंकि उसी कार्य को ज्यादा बेहतर कर सकता है और वही राज्य के हित में है। जब व्यक्ति में तीन गुण हैं तो व्यक्तियों का वृहद रूपी राज्य है, तो राज्य में भी कितने गुण हैं? तीन गुण है। इस प्रकार से पूरे राज्य को उसने तीन भागों में विभाजित किया। तो ये कोटेशन ध्यान रखना है, ऐसा प्रश्न पूछा जा सकता है कि राज्य व्यक्ति की विशेषताओं का ही विराट रूप है, इनकी राज्य व्यक्ति का ही वृहद रूप है। किसका कथन है? प्लेटो का कथन है। मानवीय आत्मा में पाए जाने वाले तीन गुण राज्य में भी पाए जाते हैं, क्योंकि वो, अ, जीवाणु और जीव का जो संबंध है वही व्यक्ति और राज्य का संबंध मानता है। तीसरा, राज्य का निर्माण वृक्षों से, चट्टानों से नहीं, बल्कि उसमें रहने वाले व्यक्तियों के चरित्र से निर्माण होता है। इस बात पर निर्भर कहता, करता है कि उस राज्य में रहने वाले लोगों, अ, के विचार कैसे हैं। दूसरा जो पॉइंट इसके बारे में हम लोग अध्ययन करना चाह रहे हैं कि आदर्श राज्य के निर्माण में तीन जो वर्ग का जो उसने सिद्धांत दिया, हालाँकि जब हम न्याय के सिद्धांत की चर्चा करेंगे तब इसको डिटेल में पढ़ेंगे, लेकिन यहां इसका एक वर्गीकरण हम लेकर आए हैं। प्लेटो ने तीन सामाजिक वर्ग बताए समाज में। एक वर्ग दार्शनिक, दूसरा सैनिक और तीसरा व्यापारी। और इस आधार पर तीन भागों में इस, इनको बांटा है उन्होंने कि एक तो दार्शनिक, सैनिक और व्यापारी, यानी जो उत्पादक वर्ग होता है हम कह सकते हैं उत्पादक। दार्शनिक जो शासक है ये, और इसमें जो प्रधान लक्षण है वो क्या है? ज्ञान है। और जो सैनिक है, जो रक्षा का कार्य करते हैं, उनमें मनोवेग यानी कि भावना, भावना का उनमें प्रधान लक्षण होता है। और जो उत्पादक हैं, जो व्यापारी है, उनमें तृष्णा, इच्छा का गुण सबसे अधिक पाया जाता है। उनकी प्रधान लक्षण उन्होंने बताए। उन्होंने कहा इनमें जो उपयुक्त जो सद्गुण हैं वो सद्गुण दार्शनिक राजा में विवेक, दार्शनिक राजा में विवेक, और सैनिकों में क्या होना जरूरी है? साहस, और उत्पादक वर्ग में, व्यापारी वर्ग में संयम। प्लेटो का मानना था कि जितने भी राज्य में व्यक्ति निवास करते हैं उनमें तीन गुण पाए जाते हैं, विवेक, साहस और संयम। लेकिन इन तीनों में से एक गुण की अधिकता होती है। जिस गुण की अधिकता है उसे उसी वर्ग में रहना चाहिए और उसी वर्ग में रहते हुए उसको वही कार्य करने चाहिए। अर्थात जिसमें विवेक है, विवेक की प्रधानता है, वो दार्शनिक वर्ग रहेगा। जिसमें साहस की प्रधानता है वो सैनिक वर्ग में कार्य करेगा, और जिसमें संयम की प्रधानता है वो व्यापारी उत्पादक के रूप में कार्य करेगा, धन अर्जन का कार्य करेगा। और इसके यदि हम वर्ग की बात करें, इसमें यदि हम तत्व की बात करें तो विवेक यानी कि जो दार्शनिक जो सामाजिक वर्ग है उसमें दार्शनिक तत्व अधिक है, जो सैनिक है उसमें सेना का गुण अधिक है, सैनिक तत्व, और जो उत्पादक वर्ग है उसमें कौन सा तत्व अधिक है? आर्थिक तत्व अधिक है। और यदि हम उसके वर्ग की बात करें तो ज्ञान प्रधान जो वर्ग है वो दार्शनिक है जिसमें बुद्धि की अधिकता है, और जो मान प्रधान यानी जो सम्मान की बात जो करते हैं, जो, आ, जो सैनिक है, और वासना जिसमें प्रधान है वो कौन सा है? व्यापारी है, उत्पादक है। कुल मिलाकर विवेक, साहस और संयम तीन प्रकार की आत्मा के गुण हैं।
और जिसमें जिस गुण की अधिकता है उसे उसी वर्ग में प्लेटो ने रखकर व्यक्तियों को आत्मा के तीन गुण बताए हैं और प्लेटो ने राज्य में तीन वर्ग बनाए जिसमें जिस गुण की अधिकता है उसे उसी वर्ग में रहते हुए, अपने दायरे में रहते हुए, अपने दायित्व का पालन करते हुए राज्य के उत्थान के लिए प्रयास करना चाहिए और दूसरे वर्ग के कार्य में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। ये जो प्लेटो का जो सिद्धांत था उसको न्याय सिद्धांत के नाम से भी हम लोग जानते हैं, उसके बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो तीन गुण जो बताएँ विशेष रूप से, विवेक, साहस और संयम, ज्ञान, मनोवेग और तृष्णा। चौथा गुण जो बताया प्लेटो ने, वो चौथा गुण कौन सा था? चौथा जो सद्गुण है वो कौन सा है? न्याय है, ध्यान रखना। तो तीन गुण आत्मा के बताए और चौथा जो गुण बताया जो सबसे सर्वश्रेष्ठ है वो कौन सा है? न्याय का है। उपयुक्त तीनों वर्गों में सैनिक और जो दार्शनिक शासक है प्लेटो के राज्य के, उन्हें प्लेटो संरक्षक मानता है कि दार्शनिक और सैनिक वर्ग का कार्य है राज्य की सुरक्षा करना, राज्य का संरक्षण करना, राज्य की शासन व्यवस्था को संचालित करना। इसलिए प्लेटो इन्हें अभिभावक की संज्ञा देता है। बहुत अच्छा प्रश्न हो सकता है कि प्लेटो ने किस वर्ग को अभिभावक या संरक्षक बताया है राज्य का? दो, कौन-कौन से? दार्शनिक और सैनिक वर्ग को। उत्पादक वर्ग को संरक्षक में या फिर अभिभावक में शामिल नहीं किया है। दूसरा, प्लेटो के अनुसार तीनों वर्गों को अपने अपने गुणों के अनुसार कार्य करना चाहिए, जिसमें जो गुण अधिक है, गुण तो तीनों हैं लेकिन उन तीनों में से जिस गुण की अधिकता है वो उसी क्षेत्र में रहते हुए अपने बेहतर तरीके से कार्य करेगा। तीसरी यदि हम बात करते हैं आदर्श राज्य को समझने के लिए, तो इस आदर्श राज्य का जो आधार स्तंभ है वो क्या है? शिक्षा है। क्योंकि प्लेटो का मानना था कि शिक्षा देकर हम प्रत्येक वर्ग को उसकी आत्मा की प्रधानता के गुण के अनुसार उसको बेहतर कार्य करने के लिए हम प्रेरित कर सकते हैं, उसको वो ज्ञान दिया जा सकता है। और प्लेटो का मानना था कि शासन एक कला है, उसको प्राप्त किया जा सकता है, लेकिन हर कोई प्राप्त नहीं कर सकता है। जिसमें सबसे अधिक बुद्धि होगी, जिसमें सबसे अधिक विवेक होगा, वो उस दार्शनिक राजा बन पाएगा। साम्यवाद, यानी कि प्लेटो के आदर्श राज्य का दूसरी जो आधार, जो यानी कि आधार आधार स्तंभ है, पहला शिक्षा और दूसरा है साम्यवाद। प्लेटो को महसूस हुआ, उसने अपने जीवन में महसूस किया कि व्यक्ति में लोभ और लालच आ जाता है और वो भ्रष्ट आचरण करने लग जाता है। किसके लिए? अपने परिवार के लिए। और वो अपने परिवार के हितों की सुरक्षा करने के लिए, परिवारवाद के कारण, वो भाई भतीजेवाद के कारण भ्रष्टाचार करता है। इसलिए प्लेटो को लगा कि परिवार और संपत्ति एक आदर्श राज्य की स्थापना में सबसे बड़ी दो बाधाएँ हैं, अतः उन दोनों को समाप्त कर दिया, दोनों के साम्यवाद का सिद्धांत दिया। डिटेल में हम जब बात करेंगे, जब साम्यवाद का सिद्धांत हम पढ़ेंगे, लेकिन ध्यान रखना कि प्लेटो के आदर्श राज्य के जो आधार स्तंभ है वो शिक्षा और दूसरा क्या है, साम्यवाद। ये जो साम्यवाद है उसने दो प्रकार का साम्यवाद दिया, एक पत्नियों का साम्यवाद यानी परिवार का साम्यवाद और दूसरा था संपत्ति का साम्यवाद। इन दो बातों का भी आपको ध्यान रखना है। दूसरा जो ये साम्यवाद का सिद्धांत था वो प्लेटो के दो वर्गों पर लागू होता है, संरक्षक वर्ग पर लागू होता है, अभिभावक वर्ग पर लागू होता है, यानी कि सैनिक और दार्शनिक राजा पर यह लागू होता है, उत्पादक वर्ग पर यह लागू नहीं होता है। इस बात का भी आपको ध्यान रखना है। आदर्श राज्य के निर्माण में आने वाली बाधाओं को वो जड़ से समाप्त करना चाहता था। और प्लेटो के जो आदर्श राज्य की जो आधारशिला है, जिसको हम कहते हैं आधार स्तंभ तो शिक्षा और साम्यवाद, लेकिन जो आधारशिला है वो न्याय का सिद्धांत है। बहुत डिटेल में हम लोग बात करने वाले हैं कि न्याय का सिद्धांत क्या था। चौथा पॉइंट, आदर्श राज्य की जो बागडोर दी थी प्लेटो ने, वो किसको दी थी? दार्शनिक राजा को। और प्लेटो का मानना था कि वो व्यक्ति जो सबसे अधिक शिक्षित है, सुसंस्कृत है, जो साहसी भी है, जिसमें संयम है, जो ज्ञानी है, जो निर्लोभी है, जो सबसे सर्वश्रेष्ठ है, जिसको हम प्रबुद्ध वर्ग कहते हैं, विवेकशील व्यक्ति है, उसी के हाथ में उसने शासन की बागडोर दी है। क्योंकि प्लेटो का मानना था कि सर्वाधिक जो बुद्धिमान व्यक्ति है वही प्लेटो के आदर्श राज्य का क्या होना चाहिए, शासक होना चाहिए। क्योंकि प्लेटो का मानना है कि जब तक दार्शनिक राजा नहीं बन जाते हैं अथवा इस संसार के राजाओं तथा राजकुमारों में दर्शन की भावना या शक्ति नहीं आ जाती है, तब तक नगर राज्यों को उनकी बुराइयों से मुक्ति नहीं दी जा सकती है। क्योंकि प्लेटो ने जो एथेंस जो नगर राज्य था उसमें जो बुराइयाँ देखी थी, उन बुराइयों को दूर करने के लिए उनका मानना था कि जब तक जब तक जो है दार्शनिक राजा नहीं बन जाएगा तब तक नगर राज्यों की बुराइयों को दूर नहीं किया जा सकता था। उनका मानना था कि इस रोग का एक ही इलाज है और वो इलाज है दार्शनिक राजा, और उसके लिए एक आदर्श राज्य की स्थापना और उस आदर्श राज्य का संचालन करने वाला एक दार्शनिक राजा होना चाहिए। ये जो आदर्श राज्य का जो सिद्धांत था, इसकी बड़ी-बड़ी विशेषताएँ क्या है, आपने इसको समझा है। तो सबसे पहले आदर्श राज्य किस पर आधारित है? न्याय पर आधारित है, यानी कि प्रत्येक वर्ग को अपने अपने कर्तव्य का पालन करना चाहिए, अपने वर्ग में रहते हुए अपने दायित्व का पालन करना चाहिए और दूसरे वर्ग के कार्यों में हस्तक्षेप नहीं करना चाहिए। राज्य नियंत्रित जो शिक्षा थी, क्योंकि शिक्षा का सिद्धांत था और क्योंकि शिक्षा के माध्यम से उनका मानना कि आ, शासन एक कला है, शिक्षा के माध्यम से उनको और पारंगत और निपुण बनाया जा सकता है। आधार स्तंभ के रूप में साम्यवाद का सिद्धांत दिया, लेकिन वो उत्पादक वर्ग पर साम्यवाद लागू नहीं होता, संरक्षक वर्ग जिसमें सैनिक और दार्शनिक राजा है। स्त्री पुरुष की समानता पर उसने बल दिया था, स्त्री पुरुष की समानता पर उसने विशेष रूप से बल दिया। उनका मानना था कि जब आ, शिकार करने वाला शिकारी इस बात को नहीं देखता है कि जिसका मैं शिकार कर रहा हूँ वो नर है या मादा है, तो वो भेदभाव नहीं कर रहा है, तो हम यहां भेदभाव नहीं कर सकते। तो बहुत अच्छी बात है। हमें लगता है कि प्राचीन जो विचारक है प्लेटो, अरस्तु, जो वो तो विशेष रूप से प्लेटो की हम बात करते हैं तो स्त्री पुरुष में समानता की बात शायद ही नहीं करते होंगे, क्योंकि हमारा मानना है कि प्राचीन समय से ही भेदभाव चला रहा है, लेकिन ऐसा नहीं है। प्लेटो स्त्री पुरुष समानता पर बल देते थे। प्रश्न कैसे आ सकते हैं निम्न में से आ, कौन सा कथन प्लेटो से संबंधित नहीं है या कौन सा प्लेटो के सिद्धांत से के संदर्भ में गलत है या असंगत है? नेतृत्व किसने दिया, किसको दिया? दार्शनिक राजा को। द रिपब्लिकन में उसने राज्य का नेतृत्व दार्शनिक राजा को दिया, लेकिन स्टेटमेंट में उसने मिश्रित राजनयिकों को नेतृत्व दिया था और अंत में आते आते उसको पता चला कि ये तो कल्पना है, ये यूटोपियन है, इसकी स्थापना कभी भी हो नहीं सकती। जब उसने अपने जीवन में कई थपेड़े खाए, कई प्रकार की समस्याओं का सामना करना पड़ा, तब वो व्यवहारिक बन जाता है अंत में। और द लॉज उसकी जो अंतिम करती है उसमें जो है विधि के शासन की स्थापना की बात वो करता है। ये सब की बात जब किताबों के बुक्स के बारे में चर्चा करेंगे तब आपको बताएंगे। निरंकुशता असीमित नहीं है, क्योंकि हालांकि लिखित कानून और जनमत का नियंत्रण तो नहीं है, लेकिन कुछ मूलभूत जो प्रबंध है, कुछ मूलभूत जो नियम है, उसका दार्शनिक राजा को भी पालन करना होता था। कार्यात्मक विशिष्टीकरण का सिद्धांत बहुत अच्छा पॉइंट है। कार्यात्मक विशिष्टीकरण के सिद्धांत का मतलब है, प्लेटो का मानना था कि जब एक आदर्श राज्य में तीन वर्ग है, उत्पादक वर्ग केवल व्यापार का कार्य करेंगे, कि केवल राज्य की आर्थिक स्थिति को बेहतर करने का कार्य करेंगे और वो बार-बार उसी कार्य को करेंगे। सैनिक जब केवल रक्षा का कार्य करेंगे, बार-बार वो केवल इसी में निपुणता प्राप्त करेंगे और दार्शनिक राजा का कार्य केवल शासन चलाने का कार्य होगा। तो प्लेटो का मानना था कि जब एक व्यक्ति बार-बार किसी एक कार्य को करता है तो उस कार्य में वो विशिष्टता प्राप्त कर देता है, वो उसका विशेषज्ञ बन जाता है, वो उसका हम कह सकते हैं कि एक्सपर्ट बन जाता है। तो यदि ऐसा प्रश्न आता है कि कार्यात्मक विशिष्टीकरण का सिद्धांत किससे संबंधित है, तो प्लेटो से संबंधित है, क्योंकि प्रत्येक व्यक्ति अपने विशेष कार्य को पूर्ण दक्षता व योग्यता से पूरा करेगा, क्योंकि आत्मा के तीन गुण में से जिस गुण की उसमें प्रधानता है उसी गुण को वो बेहतर तरीके से कर पाएगा। हम भी कहते हैं कि व्यक्ति को वही कार्य करना चाहिए जिसके कार्य करने में उसकी रुचि है या जिस कार्य करने की उसमें योग्यता है। प्लेटो का मानना था कि सही व्यक्ति सही स्थान, जो व्यक्ति जिस कार्य के लायक है उसको वही कार्य प्राप्त होना चाहिए, तभी वो बेहतर कार्य कर पाता है, तभी वो बेहतर आउटपुट दे पाता है। प्लेटो ने अपने आदर्श राज्य में कुरुचिपूर्ण कला और साहित्य पर प्रतिबंध लगाया। ऐसा साहित्य और ऐसी कला जो कुरुचिपूर्ण है, इनकी जो हम कह सकते हैं जिसमें आ, हम कह सकते हैं कि जिसमें कुरीतियां है या आ, अच्छी चीजें नहीं है, हम अपनी भाषा में कह सकते हैं, उसके ऊपर उसने क्या लगाया, जो फूड है, जो राज्य के आ, लोगों का नैतिक पथ भ्रष्ट करते हैं, उनकी नैतिकता को समाप्त करते हैं, क्योंकि प्लेटो दर्शन पर बहुत अधिक जोर देता था, वो नैतिकता पर बहुत अधिक बल देता था। राज्य का लक्ष्य विशुद्ध है, आध्यात्मिक है और नैतिक है, क्योंकि प्लेटो का राज्य नैतिक है।
प्लेटो का राज्य नैतिक है, इसलिए प्लेटो के राज्य में जो है दंड का कोई प्रावधान नहीं है, इस बात का आप लोगों को ध्यान रखना है। प्लेटो ने लोकतंत्र की आलोचना की, लोकतंत्र का समर्थक नहीं था, कुलीन तंत्र का समर्थन जरूर किया था प्लेटो और अरस्तु ने, क्योंकि प्लेटो का मानना था कि लोकतंत्र में मनोवेगों से काम लिया जाता है, तर्क बुद्धि से काम नहीं लिया जाता। प्लेटो तर्क में विश्वास करता था, सुकरात विशेष रूप से तर्क में विश्वास करता था। सुकरात का पूरा जो दर्शन है वो तर्क पर आधारित है। तो प्लेटो ने लोकतंत्र की आलोचना की। एक प्लेटो से संबंधित शब्दावली आती है उदात्त झूठ। प्लेटो ने कहा कि ये जो तीन वर्ग हमने बनाए हैं और जनता इस बात को स्वीकार करे, इसलिए शासक वर्ग को, दार्शनिक राजा को यह झूठ बोलना पड़ेगा। क्या झूठ बोलना पड़ेगा? कि धातुओं, धरती से जन्मे लोगों का यह मिथक बताना होगा कि धरती से धातु, सभी धातु कहां से निकलते हैं? धरती से, सोना, चांदी, तांबा, लेकिन सबका मूल्य क्या होता है? अलग-अलग होता है। ठीक उसी प्रकार से सभी व्यक्तियों ने मां के गर्भ से जन्म लिया है, लेकिन सबका कार्य अलग-अलग है, सबकी उपयोगिता अलग-अलग प्रकार की है, सबकी कीमत अलग-अलग प्रकार की है। कुछ दार्शनिक बनेंगे, कुछ सैनिक बनेंगे और कुछ उत्पादक रहेंगे, ताकि ये मिथक लोगों के मन में जाएगा तो वो ठीक से बैलेंस करके अपने आप को रह पाएंगे, वो विद्रोह नहीं करेंगे। उनको ये झूठ बोलकर, यानी कि शासक को ये झूठ बोलकर इस बात को लोगों को स्वीकार करवाना पड़ेगा और एग्जाम्पल देना पड़ेगा धातुओं का और धरती से जन्मे मिथकों का, उसको जवाब देना पड़ेगा कि हम सब मानव हैं, हम सब एक जैसे हैं, लेकिन फिर भी हम सबकी उपयोगिता अलग-अलग है, हमारे जीवन का उद्देश्य अलग-अलग प्रकार का है। जिस प्रकार से धातु सब धरती से निकलते हैं लेकिन सबकी कीमत अलग प्रकार की होती है। राज्य की प्रकृति पहले ही बात हम कर चुके हैं, आंगिक है और सावयवी है और जैविक है। राज्य एक प्राकृतिक संस्था है, कृत्रिम नहीं है। व्यक्ति साध्य है और राज्य क्या है? व्यक्ति साधन है और राज्य क्या है? साध्य है। राज्य प्राकृतिक संस्था है, विकास का परिणाम है, इसका निर्माण नहीं किया गया, यह कृत्रिम नहीं है। प्लेटो का राज्य नैतिक संस्था है और नैतिक संस्था है तो वहां विधि और दंड का कोई स्थान नहीं है, क्योंकि जहां नैतिकता है वहां अपराध होंगे ही नहीं, जहां अपराध ही नहीं होंगे वहां विधि और दंड की कोई आवश्यकता नहीं है। आगे चलिए, अब प्लेटो के जो आदर्श राज्य के बारे में हमने जो भी बात की उसकी आलोचना किस प्रकार से की गई। आलोचना केवल हम आदर्श राज्य के संदर्भ में कर रहे हैं और भी प्लेटो की ओवरऑल आलोचना के बारे में भी हम लोग चर्चा करेंगे। तो डनिंग जो है उनका कहना है कि आदर्श राज्य कोरी कल्पना है, ऐसा राज्य कभी स्थापित नहीं हो सकता है जिसमें साम्यवाद का सिद्धांत हो, संपत्ति का साम्यवाद हो, जिसमें पशु जगत के नियमों को लागू कर दिया गया, जो परिवार का जो साम्यवाद है। हम बात करेंगे कि किस प्रकार से आदर्श राज्य केवल कल्पना है, ऐसे दार्शनिक राजा का कभी निर्माण नहीं किया जा सकता है। यह केवल बादलों में स्थापित करने वाला राज्य है, यह संध्या के बाद का एक ऐसी कल्पना जो कुछ ही समय में अंधेरे में डूब जाता है। कार्ल पॉपर, जिसने उन्मुक्त समाज के तीन जो दुश्मन बताया, जिसमें प्लेटो है, कार्ल मार्क्स है, जो उसने बताए थे, उसमें उनका मानना था कि आदर्श राज्य, कार्ल पॉपर ने कहा था कि आदर्श राज्य को बंद प्रणाली मानता है वो। बंद प्रणाली का मतलब जो व्यक्ति के आ, व्यक्ति की स्वतंत्रता का दुश्मन है, क्योंकि प्लेटो खुद ही तय कर रहा है आपका परिवार नहीं होगा, आपके पास में संपत्ति नहीं होगी, आपको इतनी शिक्षा प्राप्त करनी है, आपको यह कार्य करना है, आपको परिवार नहीं आपके पास होगा, ये सब कुछ प्लेटो खुद निर्धारित कर रहा है। व्यक्ति के लिए किसी प्रकार की कोई स्वतंत्रता नहीं है। दार्शनिक राजा ने जो कह दिया वही फाइनल है। तो कार्ल पॉपर ने लिखा है कि आदर्श राज्य को उसने बंद प्रणाली की, बंद यानी व्यक्ति के लिए स्वतंत्रता नहीं है। मैक्सी कहता है प्लेटो को प्रथम कल्पनावादी की, प्लेटो इस धरती का पहला कल्पनावादी व्यक्ति था जिसने केवल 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 सपने देखे, केवल कल्पनाएँ की, जिसको धरातल पर कभी लागू करना संभव नहीं है। सेबाइन रिपब्लिकन को एक कल्पनावाद मानता है। ध्यान रखना, मैक्सी प्लेटो को कल्पनावादी कहता है प्रथम, और सेबाइन कहता है कि जो रिपब्लिक उसकी जो पुस्तक है वो एक कल्पनावाद मानता है, उसको कल्पनावाद कहता है। डनिंग आदर्श राज्य को रोमांस का नाम देता है। हम बात करेंगे साम्यवाद की, तब आप इस बात को समझ पाएँगे कि उसने डनिंग ने आदर्श राज्य को रोमांस की संज्ञा क्यों दी थी। बार्कर ने कहा है कि रिपब्लिकन का राज्य ऐसा राज्य है जिसका कहीं अस्तित्व नहीं है, यानी कि आज तक ऐसा राज्य कहीं स्थापित करना संभव नहीं हुआ और कहीं पर भी इसका अस्तित्व नहीं है। अंत में इसकी आलोचना के कुछ बिंदु की और बात करते हैं तो शासक की निरंकुश सत्ता है, यानी कि दार्शनिक राजा पर किसी प्रकार का कोई प्रतिबंध नहीं है, क्योंकि ऐसा माना जाता है कि राजा सबसे बुद्धिशाली है, सबसे विवेकशील है, तो वो कोई गलती कर ही नहीं सकता है। यह गलत बात है। प्लेटो आ, प्लेटो ने कहा है कि कानूनों का भी इसके ऊपर किसी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं है। प्लेटो का मानना था कि जहाँ राजा दार्शनिक है वहाँ कानून आवश्यक अनावश्यक है, जहाँ कानूनों की कोई आवश्यकता नहीं है, और जहाँ राजा दार्शनिक नहीं है वहाँ कानून निरर्थक है। यह प्लेटो का कथन था, ध्यान रखना। उसका मानना था कि जहाँ राजा दार्शनिक है, जहाँ वो इतना विवेकशील बुद्धिशील व्यक्ति है, तो वहाँ कानूनों की कोई आवश्यकता नहीं है। इसी कारण बार्कर ने बार्कर ने जो है प्लेटो के आदर्श राज्य को प्रबुद्ध निरंकुशतावाद कहा था। बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, पूछा भी जा चुका है। प्रबुद्ध निरंकुशतावाद यानी कि एक बुद्धिशाली व्यक्ति का, एक विवेकशील व्यक्ति का निरंकुश शासन है। उसने जो कह दिया वो फाइनल है, उसके ऊपर किसी प्रकार का कोई नियंत्रण नहीं है। दूसरा, आदर्श राज्य एक स्वप्नलील संसार है जिसको कभी भी स्थापित किया नहीं गया है। ये इनकी अव्यवहारिक है और बादलों में स्थित एक नगर है जो संध्याकालीन तंतु है, जो क्षण भर में रात्रि के अंधेरे में क्या हो जाता है, विलुप्त हो जाता है। उसको धरातल पर कभी भी साकार रूप देना संभव नहीं है, ऐसा प्लेटो ने खुद ने महसूस कर दिया था। इसलिए अपनी द लॉज अंतिम कृति में उसने एक व्यवहारिक राज्य, एक सर्वोत्तम बेहतर राज्य जो उनकी वास्तव में जिस राज्य की स्थापना की जा सकती है, ऐसे राज्य की उसने कल्पना की थी और विधि के शासन की उसने अहमियत, कानून की अहमियत को समझा था। स्वतंत्रता का विरोधी है वो, इनकी व्यक्तिगत स्वतंत्रता के अस्तित्व का विरोधी है। कार्ल पॉपर कहता है वो प्लेटो को मुक्त समाज का शत्रु मानता है। मुक्त समाज का क्या मानता है? शत्रु मानता है। कार्ल मार्क्स को भी वो साथ में लेता है।
पॉपर ने यह भी कहा कि प्लेटो का आदर्श राज्य की बंदी पर व्यक्ति का बलिदान कर दिया गया है, यानी कि इस आदर्श राज्य के नाम से व्यक्ति का क्या कर दिया गया है, वेदी पर, आदर्श राज्य की वेदी पर व्यक्ति का बलिदान कर दिया है। और अंत में उत्पादक वर्ग को शासक की क्रियाओं से अलग रखा है। उत्पादक वर्ग को संरक्षक वर्ग में शामिल नहीं किया है, उनके लिए समुचित शिक्षा व्यवस्था की भी अलग व्यवस्था की है, उनके ऊपर साम्यवाद का सिद्धांत भी लागू नहीं किया है और उनको शासन व्यवस्था में भाग लेने से बिल्कुल अलग कर दिया है। तो इस प्रकार से हमने आज के इस वीडियो में प्लेटो के एक सिद्धांत के बारे में चर्चा की और इसको कैसे पढ़ना चाहिए, क्यों पढ़ना चाहिए, उसके तरीके से हमने आप लोगों से अवगत करवाया। हमारे इस प्लेटफॉर्म पर जुड़ने के लिए आप सबका बहुत-बहुत आभार और अभिनंदन। हमारा जो पॉलिटिकल एकेडमी जो ऐप है, उस ऐप को जो है आप अवश्य प्ले स्टोर से डाउनलोड करें। उसमें हमारी फर्स्ट ग्रेड स्कूल व्याख्याता से संबंधित जो डेमो क्लासें हैं उसको अवश्य देखें और आपको ठीक लगता है कि हम बेहतर तरीके से आपको तैयारी करवा पाएंगे तो हमसे जरूर जुड़िए। हमारे व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप से भी आप नीचे दिए गए लिंक से जुड़ सकते हैं। आ, मुझे लगता है कुछ लंबी कक्षा जरूर हो गई है, आ, लेकिन जरूरी था, पहली कक्षा है तो कुछ बातें आप लोगों के साथ साझा करना जरूरी थी। हमसे जुड़ने के लिए, इस वीडियो को अंत तक देखने के लिए धन्यवाद। Thank you, thank you very much.